गौरया जिन्हें अंग्रेजी में स्पैरो कहा जाता है, एक छोटा पक्षी है जो इंसानी बास्तियों में आमतोर पर देखा जाता है। ये पक्षी छोटे आकार और मोटे पंक होते हैं। उनकी पंकों का रंग आमतोर पर हरे और भूरे शेधरंग का होता है, लेकिन उनकी यंगन वैश्विक रूप से विभिन रंगों में देखी जा सकती है। गौरया एक परिवारिक पक्षी है और ज्यादातर जोडी बनाते हैं और इंसानी बस्तियों में घोसला बनाते हैं। इनका आहार बीज, दाने, कीट, अर्धसिद्ध और पाशान खाद्य सामगरी से मिलता है। गौरया को एक बास्टी में बड़ी संख्या में देखना आसान होता है क्योंकि वे सामुहिक रूप से रहते हैं। यह एक अत्यंत लोप्रिय पक्षी है और उनकी मीठी आवाज को बहुत पसंद किया जाता है। इन्हे कई देशों में लोप्रियता और सांस्कृतिक महत्व मिला है। बहुत समय पहले से ही इन्हे मनोरंजन के रूप में रखा जाता था। जैसे कि गौरया को कबूतर खाना में बजाया जाता था, जहां लोग इन्हें खाना और खाना देते थे। गौरिया की संख्या में गिरावट की वजह से यह पक्षी अब कुछ इलाकों में कम हो गई है। इसके पीछे कई कारण हैं, जैसे शहरी करण, बातावर्णी परिवर्तन, उप्युक्त, आवास की कमी और खाध्य संकट। इन सभी कारणों से गौरिया को अब एक प्रजन संरक्षन क्षेत्र के रूप में मान्यता दी जाती है, ताकि इनकी संख्या बढ़ाई जा सके और इस पक्षी की जाती को संरक्षिक किया जा सके। इस पक्षी को रेशमी दान्थ, रेशमी दान्थ या रेशमी पंख भी कहा जाता है, क्योंकि उनके पंख एक छोटे छोटे दान्थ की तरह दिखते हैं और रेशमी जैसी चमक दिखाते हैं. यह था गौरया पर थोड़ी सी जानकारी. अगर आपको और विस्तरित जानकारी चाहिए तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सबक्राइब कर सकते हैं धन्यवाद